Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि करवा चौथ का फेस्टिवल आने वाला है और ये त्योहार हमारे यहाँ सभी जो लेडीज़ होती हैं, यानी कि वुमेन्स होती है, उनके लिए एक बहुत ही इमोशनली बहुत ही खास त्यौहार होता है। ऐसे में जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं स्पेशली या फिर प्रेग्नेंट लेडीज़ होती है, उनके मन में बड़ा डाउट रहता है, क्या हमें ये फास्ट करना चाहिए, अगर हम ये फास्ट करेंगे तो फास्टिंग से क्या हमारे बच्चे की तबीयत खराब हो सकती है, क्या हमारे बच्चे का पेट नहीं भरेगा, हमारे बच्चे को मिल्क सप्लाई सही से नहीं होगी, क्योंकि हमारे यहाँ डॉक्टर्स बोलते हैं कि छः महीने से पहले आपको एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए, जिसमें कि आपको बच्चे को कुछ भी नहीं देना होता है, सिर्फ मदर का मिल्क देना होता है। ऐसे में मदर्स वरिड हो जाती है, क्या हम ये फास्ट करें और इसे करने से हमारे बच्चे पर फिजिकली, मेंटली किसी भी तरह का इमोशनली कोई प्रभाव पड़ेगा या नहीं, और साथ में आप ये व्रत कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी। तो दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में लेके आई हूँ। अगर आप ये करवा चौथ व्रत के को लेकर कोई भी आपके मन में डाउट है तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा, यहाँ मैं आपके सारे डाउट क्लियर करूंगी। साथ में वीडियो के एंड में दूंगी एक इंपॉर्टेंट टिप जो तो आपको बिल्कुल ही मिस नहीं करना है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस तरह की बहुत सी बेबी केयर वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मैं यहाँ इस तरह की बहुत से वीडियोज लेकर आती रहती हूँ। तो आइए दोस्तों, अब आते हैं हम हमारे टॉपिक पर। तो दोस्तों, करवा चौथ का त्यौहार हर एक महिला के लिए बहुत ही खास होता है और ये साल में एक बार होता है और अपने पति की लंबी उम्र के लिए हर महिला इसको करना चाहती है। लेकिन अगर ऐसे में आपकी abhi delivery हुई है या आपके दो महीने का बच्चा है, तीन महीने का है, छः महीने का बच्चा है, तो एक बहुत ही माँ को कंफ्यूजन रहता है कि बच्चा भी देखना है, साथ में व्रत भी करना है, क्या हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये डिपेंड करता है आपकी फिजिकल कंडीशंस पे कि आपकी डिलीवरी एकदम नॉर्मल हुई है या सिजेरियन हुई है। अगर नॉर्मल भी हुई है तब भी आपकी फिजिकली स्टेमिना कैसा है, आप आपकी जो डेली रूटीन में ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आप किस तरह का खान पान कर रही हैं, क्या आप सही से, क्योंकि दोस्तों एक जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती है उसको एक बहुत ही अच्छी डाइट लेनी होती है जिसमें बहुत से न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं और अगर वो न्यूट्रिशन आपकी डाइट में होते हैं तो आपके बच्चे को हेल्दी ब्रेस्ट मिल्क मिलता है। तो ऐसे में आप पहले खुद को एग्जामाइन कीजिए कि आप कितनी फिट हैं, आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई कितनी अच्छी आपकी हो रही है और क्या आपके बच्चे को जो मिल्क मिल रहा है वो एक क्वालिटी वाला मिल रहा है। तो ऐसे में दोस्तों, कहीं भी साइंटिफिकली ये प्रूव नहीं हुआ है कि अगर आप एक दिन की फास्टिंग करती हैं तो इससे आपकी मिल्क सप्लाई एक दिन में ही एकदम से कम हो जाएगी या मिल्क की क्वालिटी कम हो जाएगी, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन दोस्तों, कई बार मदर इतनी कैपेबल नहीं होती है या फिर मदर की अभी abhi delivery हुई होती है तो उसकी बॉडी में इतना स्टेमिना नहीं होता है कि वो पूरे दिन फास्टिंग कर पाए। तो इसका बेस्ट तरीका यही है कि अगर आप थोड़ी सी फिट हैं तो आप ये फास्ट कर सकती हैं, लेकिन आपको निर्जला नहीं करना है।
आप हर दो घंटे के गैप में कुछ ना कुछ लिक्विड लेती रहें। फ्रूट्स खा सकती हैं तो आप फ्रूट्स खाएं। अगर आपके यहाँ पे सरगी की रिवाज है, जैसे कई जगह सरगी चलती है कई जगह नहीं चलती है, तो आप सुबह चार बजे उठ के हेल्दी सरगी जैसे ड्राई फ्रूट्स हुआ, ऐसे हेल्दी कुछ खा लें सरगी में। और इसके अलावा दिन में भी दोस्तों आपको डिहाइड्रेशन नहीं हो इसके लिए आप नारियल पानी पिएं और इसी के साथ आप दूध ले सकती हैं। दिन में एक या दो बार आप एक एक कप चाय भी ले सकती हैं। अगर आप चाय पीने की एडिक्टेड हैं, यानी कि चाय पीने की आपको आदत है, तो आप चाय भी ले सकती हैं, लेकिन भूखे पेट आप चाय नहीं लें। भूखे पेट आप एक तो सरगी खा सकते हैं और आपके यहाँ अगर सरगी नहीं चलती है तो आप नहा धो के सूर्य को अर्घ दे करके और आप पहले एक गिलास दूध पी लें। उसके बाद दोस्तों धीरे धीरे आप दिन में जैसे ही हर दो घंटे के गैप में कुछ ना कुछ खाती रहें। इसमें अगर आपकी दो महीने में पहले भी डिलीवरी हुई है, एक महीने पहले भी डिलीवरी हुई है, या फिर छः महीने पहले डिलीवरी हुई है, आपका बच्चा छः महीने का है, तो नहीं तो आपकी ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई पे फर्क पड़ेगा और आपकी फास्टिंग भी बहुत स्मूथ हो जाएगी। निर्जला व्रत दोस्तों आप आपकी कैपेसिटी के अनुसार ही करें और एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करके ही करें, क्योंकि आप ब्रेस्ट फीडिंग है तो ऑलरेडी काफ़ी स्टेमिना मदर का उस चीज़ में जाता है, तो ऐसे में निर्जला व्रत हो सकता है आप टॉलरेट कर पाए नहीं कर पाए। इसके अलावा दोस्तों प्रेग्नेंट जो वुमेन है उनको तो दोस्तों बिल्कुल ही ध्यान रखना चाहिए कि एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करके ही व्रत करना चाहिए। इसी के साथ अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तब भी आपके साथ अगर पॉसिबल है तो एक बार आप आपकी फिजिकल कंडीशंस के बारे में डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, क्योंकि दोस्तों ये भी एक ऐसा फेज होता है जिनकी रिसेंट डिलीवरी हुई होती है एक दो महीने की, वो तो बिल्कुल ही रिस्क नहीं लें। एक बार अपने डॉक्टर से कॉल करें और उनसे कंसल्ट करके ही हो सके तो ये फास्ट करें, क्योंकि इस तरह की जो मदर्स होती है जिनका छः महीने से छोटा बच्चा होता है उन्हें बिना डॉक्टर की सलाह के इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए, पूरे दिन भूखा नहीं रहना चाहिए और प्रेग्नेंट लेडीज़ को भी इस तरह की रिस्क नहीं लेनी चाहिए। जो भी आप इस तरह की फास्टिंग करती हैं तो एक बार आप डॉक्टर से कॉल करके ज़रूर पता करें। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्दी इसी तरह के नई वीडियो के साथ। Till then happy Karva Chauth.